नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news24 और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। अक्सर देखा और सुना जाता है कि कैदी जेल में जाने के बावजूद भी चोरी छिपे फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं, फ़ोन चलाते हैं, फ़ोन से दूसरों को कॉल लगाते हैं, उनसे बातें करते हैं। लेकिन अब ऐसा नहीं हो पाएगा। अब आखिर ऐसा क्यों नहीं होगा, सब कुछ आपको आगे के वीडियो में विस्तार से बताते हैं, तो वीडियो को पूरा जरूर देखें। राज्य की जे/लों में बंद कैदी अब चोरी छिपे भी मोबाइल फोन से बात नहीं कर सकेंगे। जे/लों से लगातार आ रही ऐसी शिकायतों को देखते हुए जे/लों में tower of harmonic call blocking system लगाया जाएगा। गृह विभाग ने पहले चरण में आठ केंद्रीय कारा समेत पंद्रह प्रमुख जे/लों में इसे लगाने की मंजूरी दी है। इस सिस्टम को लगाने के बाद जेल के अंदर निश्चित परिधि में मोबाइल नेटवर्क को ड्रॉप किया जा सकेगा। इसके अलावा जेल के अंदर सामान ले जाने की चौकसी भी बढ़ाई जाएगी। सभी जे/लों में तलाशी बूथ स्थापित करने की योजना को मंजूरी दी गई है। इसके तहत कैदियों एवं अन्य की नियमित जांच को लेकर स्कैनर मशीन की भी संख्या बढ़ाई जाएगी। टेंडर की प्रक्रिया पूरी होते ही इसे चार से छह माह में पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। सूत्रों के अनुसार केंद्रीय गृह मंत्रालय ने भी दूरसंचार विभाग को जेल परिसरों और उसके आसपास के क्षेत्रों में सिग्नल की क्षमता और गुणवत्ता का सर्वेक्षण करने का निर्देश दिया था। मूल्यांकन के आधार पर पाया गया कि जेल परिसर में अभी भी सिग्नल की उपलब्धता और अनाधिकृत संचार की संभावनाएं हैं। विभाग ने एंटेना का समायोजन एवं अनुकूलन कार्य भी किया है। आदर्श केंद्रीय कारा बेऊर, बक्सर केंद्रीय कारा, भागलपुर केंद्रीय कारा, भागलपुर विशेष केंद्रीय कारा, शहीद खुदीराम केंद्रीय कारा मुजफ्फरपुर, केंद्रीय कारा गया, केंद्रीय कारा मोतिहारी, केंद्रीय कारा पूर्णिया, छपरा जिला, दरभंगा जिला, सहरसा जिला, मुंगेर जिला कारा, फुलवारी शरीफ जिला कारा, दानापुर उपकारा, पटना सिटी उपकारा। एक बार फिर से बता दूं कि राज्य की जे/लों में बंद कैदी अब चोरी छिपे भी मोबाइल का इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। जे/लों से लगातार आ रही ऐसी शिकायतों को देखते हुए जे/लों में tower of harmonic call blocking system लगाया जाएगा। गृह विभाग ने पहले चरण में आठ केंद्रीय कारा समेत पंद्रह प्रमुख जे/लों में इसे लगाने की मंजूरी दी है। इस सिस्टम को लगाने के बाद जेल के अंदर अनिश्चित परिधि में मोबाइल नेटवर्क को ड्रॉप किया जा सकेगा। इसके अलावा जेल के अंदर सामान ले जाने की चौकसी भी बढ़ाई जाएगी। सभी जे/लों में तलाशी बूथ स्थापित करने की योजना को मंजूरी दी गई है। इसके तहत कैदियों एवं अन्य की नियमित जांच को लेकर स्कैनर मशीनों की संख्या भी बढ़ाई जाएगी। टेंडर की प्रक्रिया पूरी होते ही इसे चार से छह माह में पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। जैसा कि चार से छह माह में इसे पूरा कर लिया जाएगा और अब वहीं जे/लों में अब कैदी फ़ोन पर चोरी छिपके बात नहीं कर पाएंगे, ना ही वो किसी से संपर्क कर सकेंगे, ना ही कोई कैदी फ़ोन का इस्तेमाल कर सकेंगे। बाकी इस पूरे खबर को लेकर आपका क्या कुछ कहना है, आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे ek news24। अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हो तो हमारे पेज को फॉलो करें और अगर यही वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।